जल्दी करो हेंडरी मैं तो तयार हूँ मॉमा हेंडरी अगर हमें ट्राफिक से बचना है तो अभी इसी वक्त निकलना होगा मैं तयार हूँ पापा हेंडरी अभी क्या भी उठो सुबा सुबा आखिर कौन सा पाहार तूट पड़ा है हम पाहार जारने के लिए स्टोन पार्क जा रही है स्टोन पार्क? हाँ देश का सबसे बड़ा स्टोन कलेक्शन है वहाँ तो मैं क्या करू यार? तुम्हें पता है, उनके पास तो बड़ा सा डाइनो भी है जो कम से कम दो सा साल पुराना है गारी में बैठ जाओ दोनों, चलो मिस लवली ने कहा, ये सब उनके समाने का है और मैंने कहा, मिस लवली आप इतने भी बोड़ी नहीं हो सकती और फिर वो हसी, मैंने उन्हें हसा आया और फिर उन्होंने कहा, मेरी बाद अभी तक पूरी नहीं हुई हैंडरी अच्छा है हैंडरी, तुम मेरी बाद सुन रहे हो ना? पकाओ मात तो, हापी हीपो नमबर वान? तुम भी स्टोन पर्क जाने के लिए एक्साइटेड हो ना? अब क्या पूरे रास्ते अपने इस हापी हीपो से बात करने वाले हो तुम? करूंगा, जितना चाहू उतना तो, मेरा हापी हीपो नमबर दू? वारे वाह मैं अपना फीविट कॉमिक बुक भूल गया चलो, निकलने के लिए तैयार? हाँ, बिलकुल मेरे लिए रुको, ये लोग तो मुझे छोड़के चले गए रहे एक मिनिट, ये मुझे छोड़कर चले गए हम, तो मुझे स्टोन पार्ट नहीं जाना पड़ेगा और मुझे पूरा दिन उस पकाव पीटर और उसके हापी हीपोस के साथ नहीं बैठना पड़ेगा और मैं जो चाहू वो कर सकता हूँ ये आह, कितनी शान्ती है यहाँ तुम ठीक तो होना पीटर हाँ पापा किल बोई राट सुने का टाइम हो गया हाँ मैंने कहा तुमने सुना क्या मैं हूँ सूपर कूल कौनों तुम ना करना तंग दम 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 आखिर का ट्राफिक में फस ही गए क्या मैं आपके मैंनो रंजन के लिए गाना गाऊँ सरूर गाऊ मेरे प्यारे कोईल जैसे बच्चे चंपाचा मेरी मुझे है बहुत पसंद बकवास है, बेलकुल बकवास है होमवर्क सबसे बकवास है मैं हो गया, बहुत ही खुश दिमाग खराब हो गया इस ट्राफिक जाम में यह सब तुम्हारी वज़ा से हो रहा है हेंडरी सुन रहे हो ना हेंडरी हेंडरी, बापा की बात सुनो क्यों क्या हुआ हमारा हेंडरी, हेंडरी आए अब है क्या? शायद हम हेंडरी का घर पर छोड़ाएं बखवास है, सब बखवास है ये हूंबख सबसे बखवास है याकीन नहीं होता कि हम उसे छोड़ करा के हम हेंडरी को छोड़ कैसे सकते हैं कितने बड़े मम्मी पापा है अब हम क्या करेंगे हाँ उसे एक फोन क्यों नहीं करते हैं? ओ, हाँ, हाँ, तैंक यू पीटर, बहुत ही होश्यार बच्चे हो फोन एंगेज़ है? फिक्र मत करो, एक बार फिर से कोशिश करो, लग जाएगा अब भी एंगेज़ी आ रहा है दुन्या के सबसे बुरे ममी पापा कैसे होता है मुझे पता नहीं पर मेरे वाले मुझे घर चोड़के चले गए वही तो सोचो कितना कूल है ना बिल्कुल सही कहा तुमने अब भी एंगेज़ी है तो किसी और को फोन क्यों नहीं कर लेती? हाँ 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 देखती हूँ हमारे घर पहुँचने ता कौन उसके साथ जाकर बैठ सकता है हलो तकलीफ के लिए मैं माफी चाहती हूँ पर हेंडरी के बारे में कुछ बात हलो अ उथा लिया दादी मफ रचाह हेंडरी के बारे में कुछ कहना की क्या तुम हेंडरी अटा के बात कर रही हो हाँ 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 वही बिल्कुल वो क्या है कि वो घर पर अकेली है ओ ف리क्र मत करो वो थीक ही होगी काफी समज़दार बच्ची है मैं अब रखती हूँ मुझे सिंगिंग क्लास इसमें जाना है बाई मेरा हेंरी बस वो ठीक हो स्वागत है हेंरी राजा के महल में अब क्या करें कितनी बुरी मां हूँ मैं सोचो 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 याद आया हाँ सुनिये सुनिये क्या है कि हेंरी की क्या आप जंग के लिए तयार हैं मेरे कमांडर जंग के लिए बिल्कुल तयार मेरे महन राजा हेंरी तीन दो एक अटाक तंको हमेशे ये करने ना कितना मसा आता है वाँ बहुत बड़िया फैंग चलो अब नेक्स क्या करें चॉकलेट मिल्क बनाते हैं अरे वाँ या फिर सूपर डूपर बोलिंग हाँ चलो वही करते हैं ठीक है हम पीटर के गोल्ड कप्स को बोलिंग रिंग्स की तरह यूज कर सकते हैं जल्दी नीचे वो वो क्या है? ओ नौ एक आँख माला राक्षस भी हो सकता है चलो जो भी था अब चला गया चलो बोलिंग करते हैं और फिर फ्रिज में एक बड़ा सा ऐस्क्रीन पाक भी रखा है अरे ये वही है एक आँख वाला राक्षस पर वो तो सिर्फ रात को ही आता है ना कहा पर आ तुमने? वो तो याद नहीं मुझे है आखिरकार निकल गए चमपा और जामेली अभी नहीं की चाओ यहाँ तो कोई नहीं है मुझे अच्छी तरह याद है उस फिल्म में क्या हुआ था क्या? वो एक फ़नी सा जाल बिचाता है मगर कैसे? वो तो याद नहीं मुझे कौन इतना धीरे चला रहा है जिका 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 एक और चीज़ हमें अब यहाँ से चलना चाहिए ठीक है आता हूँ मैं तुम्हें छोड़ूँगा नहीं पूरा का पूरा डैमेज वसूल करूँगा ऐसा क्यों? बदू बच्चों तुम लोग मुझे अंदर क्यों नहीं आने दे रहे थे? हमें लगा कि आप वो एक आखवाली राक्षे सो आप आपार नहीं शाइड नहीं अभरा सुर्टा जाई प्राइड नहीं नहीं आपार नहीं इडकाम कर ग्या हैंजी!!!